हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग? देखिए, जो हम STATICGK की स्टेट वाइज जो कर रहे हैं सीरीज, उसका आज हम पार्ट आठवां करने वाले हैं और जिसमें हमारा स्टेट है आज हरियाणा। ठीक है, स्टेट वाइज करते चल रहे हैं, जिसमें हम हर चीज़ पूरी एसएससी में जो आती है, एसएससी नहीं, बैंकिंग, रेलवे, कोई भी ऑल इंडिया एग्जाम हो, सब में ये क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। फोकस हम पूरी जो वीडियो सीरीज में रहेगी, पूरा मटेरियल, वो कैपिटल रहेंगी, फोक डांसेस रहेंगी, tribes, national parks, tiger reserve, temples, wild life sanctuaries और भी दुनिया भर की चीज़ें जो जो स्पेसिफिक एग्जाम्स में पूछी जाती हैं। फालतू का आपका टाइम वेस्ट नहीं किया जाएगा। पूरी STATICGK हर एक स्टेट की कंप्लीट इसमें करा दी जाएगी। इसमें यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट वगैरह हर चीज़ है जो एसएससी या कोई भी गवर्नमेंट एग्जाम्स में पूछी जाती है। उसका आज ये आठवां पार्ट है, सात पार्ट हम करा चुके हैं और लगभग छः पार्ट्स की मैंने पीडीएफ भी प्रोवाइड करा दी है टेलीग्राम पे। सातवें की और आठवें की, इसकी दोनों की बहुत जल्दी डा, डाल दूंगा टेलीग्राम पे। अगर आप पहली बार देख रहे हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ पे आप करंट अफेयर्स एमसीक्यूज भी मिल जाएंगे टेलीग्राम पे और ये भी मिल जाएंगे। तो दोनों चीज़ आप देख सकते हैं। मैं बहुत जल्दी से जल्दी कोशिश करूँगा प्रोवाइड कराने की। बस थोड़ा सा यह है कि देखो, मेरी कोई टीम ही नहीं है भाई, मैं खुद से अकेले से करता हूँ तो बहुत एफर्ट और वो सब में लगते हैं, पूरा दिन यूँ निकल जाता, पता नहीं चलता। फिर भी मैं कोशिश करता हूँ जल्दी से जल्दी चीज़ें आपको प्रोवाइड कराता रहूँ। मेरी ओर से आपको अपनी ओर से बेस्ट जो दे सकता हूँ ना, मैं पूरी कोशिश है दोस्तों। जस्ट थोड़ा सा पेशेंस रखिए। हालांकि आज आठवां है, दो तीन दिन का गैप हो गया इस वीडियो में आने में, ये कंटिन्यू रहेगी और CGL 2020 से पहले मैं आपका हर स्टेट और यूटी सारी कंप्लीट करा दूंगा, ये प्रॉमिस है, कंटिन्यू रहेगा, don't worry. इससे मैं कहीं पे भी नहीं हट रहा, चाहे 20 व्यूज़ भी आएंगे ना तभी भी ये पूरी वीडियो सीरीज चलेगी। ठीक है, तो परेशान मत होइए, मेरा साथ हमेशा है आपके लिए। स्टार्ट करते हैं दोस्तों, टाइम वेस्ट किए बिना। क्रेडेंशियल्स आप देख सकते हैं। आज हम HARYANA STATE कर रहे हैं जी, और हरियाणा नॉर्थ इंडिया का एक पार्ट है, ये आप देख सकते हैं, ये यहाँ पे है हरियाणा जी। ठीक है, मैप में ये फॉर्म हुआ था 1 नवंबर 1966 को। पहले पंजाब का हिस्सा था और फिर पंजाब से दो हिस्से हुए थे, एक तो पंजाब और एक हिंदी, पंजाबी लैंग्वेज के लिए पंजाब रखा गया था और हिंदी लैंग्वेज यूज करने वाले, हरियाणवी लैंग्वेज यूज करने वालों के लिए ये हरियाणा बनाया गया था। ठीक है दोस्तों, तो 1 नवंबर 1966 में बनाया गया था। कैपिटल इसकी चंडीगढ़ है, आप जानते हैं, पंजाब और हरियाणा दोनों की चंडीगढ़ है। जो इसके गवर्नर हैं वो सत्यदेव नारायण आर्य हैं, आ, ये याद रखना क्योंकि, और इसकी इससे याद आया कि आपको बहुत जल्दी मैं पूरी, शायद कल तक, मोस्ट प्रोबेबली अगले 24 घंटे में, ये वीडियो के 24 घंटे के अंदर अंदर ऑल ओवर इंडिया के जितने भी यूटी के और स्टेट्स के गवर्नर्स हैं, लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं, सब हैं, सारी ये पूरी एक वीडियो ला दूंगा और पीडीएफ भी प्रोवाइड करा दूंगा उसकी। ठीक है, चीफ मिनिस्टर की भी और जस जो चीफ जस्टिस होते हैं हर एक हाई कोर्ट के, वो भी बहुत जल्दी प्रोवाइड करा दूंगा। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं टाइम वेस्ट के बिना। गवर्नर सत्यदेव नारायण आर्य हैं और जो चीफ मिनिस्टर है मनोहर लाल खट्टर हैं, दूसरी बार चीफ मिनिस्टर बने। ठीक है, बीजेपी के हैं। Deputy chief minister Dushyant Chautala हैं, जेजेपी के। और जो इसकी टोटल सीट्स हैं स्टेट असेंबली में वो 90 हैं। पार्लियामेंट की बात करें तो राज्यसभा की इसमें पाँच सीट आती हैं और लोकसभा की दस सीट आती हैं। ये क्वेश्चंस बहुत आते हैं एसएससी में, तो ये ध्यान रखिएगा, ये सीट्स वगैरह आप याद करते चलो, ठीक है। बाकी इसकी पीडीएफ बहुत जल्दी प्रोवाइड करा दूंगा मैं। जो बॉर्डर्स की बात कही जाए तो ये काफ़ी स्टेट से बॉर्डर शेयर करता है, इंटरनेशनल बॉर्डर कोई शेयर नहीं करता है, ये स्टेट से कहीं से करता है, जैसे पंजाब हो गया, क्योंकि पंजाब से तो कट के बना था, और हिमाचल प्रदेश हो गया, राजस्थान हो गया, उत्तराखंड हो गया, यूपी हो गया और दिल्ली हो गया। आपको दिखा देता हूँ, देखो ये हो गया पंजाब, ये हो गया हिमाचल, और यहाँ पर थोड़ा सा ऐसा मिलता है उत्तराखंड से, ये उत्तर प्रदेश हो गया और राजस्थान हो गया, ठीक है। सारे स्टेट ये ऐसे ऐसे आपको यहाँ पर मिलते हैं। और ये थोड़ा दिल्ली से ही है, ये दिल्ली को तो तीन तरफ से घेरता है, एक तरफ से यूपी और तीन तरफ से हरियाणा, ठीक है। तो दिल्ली भी यहाँ हो गया। I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं। स्टेट्स के कुछ एम्बलम्स हैं या सिंबल्स हैं। एम्बलम तो जो भी सिंबल्स हैं, जो स्टेट एनिमल है वो ब्लैक बक है, ये आप देख सकते हैं। और किस पे केस चल रहा है ब्लैक बक का आप जानते ही हैं, बहुत ही famous personality. Bird black francolin, ये कुछ ऐसी है बर्ड, ठीक है। फ्लावर जो स्टेट फ्लावर है वो कमल का फूल है, और जो स्टेट ट्री है वो पीपल का पेड़ है, ठीक है दोस्तों। I hope people का पेड़ आप जानते ही होंगे। फेमस सिटीज़ की बात करें, कुरुक्षेत्र सिटी ऑफ महाभारत, महाभारत का सिटी कहा जाता है इसको, सिटी ऑफ महाभारत इंपॉर्टेंट है काफ़ी। पानीपत, देखो ये लैंड ऑफ वीवर्स भी कहा जाता है, सिटी ऑफ वीवर्स भी कहा जाता है। इसके अलावा वॉर्स के जितने भी वॉर हुए थे, बहुत बड़े बड़े पानीपत के वॉर हुए, पानीपत वन, पानीपत टू, पानीपत थ्री, बहुत वॉर्स यहाँ पे लड़े जाते थे, क्योंकि एक प्लेन एरिया और वॉर लड़ने की बहुत अच्छी जगह हुआ करती थी उस टाइम पे। ज़्यादा डिटेल में नहीं जाते, stick to the point. Millennium city of India Gurgaon, Gurugram जो है, यहाँ पर मैं लिखना भूल गया हूँ, गुरुग्राम को कहा जाता है मिलेनियम सिटी ऑफ इंडिया दोस्तों, ठीक है। I hope याद रखिएगा आप। रीजनल फेस्टिवल्स की बात करें तो बैसाखी है, पंजाब में भी मनाया जाता है, गैंगरो है, लोहरी है और गुग्गा नवमी है। आपको गैंगोर और गुग्गा नवमी ये दो आप याद रख सकते हैं, क्योंकि प-, बैसाखी और लोहरी तो पंजाब में भी मनाई जाती है और ये पूछने के काफ़ी कम चांसेस होंगे। जब एसएससी पूछेगी तो इस टाइप के क्वेश्चंस पूछेगी। तो गुग्गा नवमी और गंगोर, ये दो चीज़ रीजनल फेस्टिवल आप याद रखिएगा। फोक डांसेस बहुत इंपॉर्टेंट, कुछ फोक डांसेस हैं जिसमें सांग डांस है, खोरिया डांस है, धमाल डांस है, घूमर डांस है। तो इसमें सांग और खोरिया ये दो आप डांस याद रखिएगा, ठीक है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ट्राइब्स की बात की जाए तो काफ़ी ट्राइब्स हैं, बुरिया है, बाजीगर है, दुमना है, घाघरा है, गांधीला है, हंसी है, मल्ला है, स्पेला है और सिकलीगार है। कोई खास इतनी बड़ी नहीं है, बट आप चाहें तो ये घाघरा और दुमना ये दो ट्राइब्स आप याद रख सकते हो, ठीक है दोस्तों।
बाजीगर भी याद रख सकते हो, बाजीगर मूवी भी है, हरियाणा है जी। नेशनल पार्क्स की बात की जाए दो नेशनल बहुत इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क हैं, कालेसर नेशनल पार्क और सुल्तानपुर नेशनल पार्क। और सुल्तानपुर नेशनल पार्क आपको खुद आपने बहुत बार एग्जाम्स में या कहीं ना कहीं पेपर्स वगैरह में देखा होगा, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है दोस्तों। इसको जरूर कैसे भी नहीं भूल सकते आप, क्योंकि सुल्तानपुर यूपी में भी है तो वहाँ से लोग कंफ्यूज कर देते हैं और इसीलिए ऐसे पूछता है। और उस सुल्तानपुर से रिलेटेड और भी अलग अलग जगह पे हों तो बहुत इंपॉर्टेंट है सुल्तानपुर और कालेसर नेशनल पार्क, दोनों को आप याद रखिएगा हरियाणा के लिए, ठीक है। बर्ड सेंचुरीज की बात करें तो भिंडावास बर्ड सेंचुरी है और खापरावास बर्ड सेंचुरी है, बी एस मतलब बर्ड सेंचुरी, ठीक है दोस्तों। तो इसमें ये दोनों आप याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि दो दो ही हैं तो इतना मुश्किल भी नहीं होता याद रखना, भिंडावास और खापरावास। वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज की बात करी जाए, काफ़ी वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हैं, बट जो आपके काम की है एक तो ये है भिंडावास, दूसरा दूसरा बीर सिकरगढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, और तीसरा है आपका एक कालेसर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ठीक है। ये तीन आप जरूर याद रखिएगा, क्योंकि कई बार, और ये भी कई बार पूछा जा चुका है, ना, नाहर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ पे है, ये भी आप याद रख सकते हैं, ठीक है दोस्तों। आगे बढ़ते हैं, टाइगर रिजर्व, इस स्टेट में कोई भी टाइगर रिजर्व नहीं है, ध्यान रखिएगा दोस्तों। तो कहीं पे भी अगर इस, इस ये, ये क्यों मैं चाहता तो ये स्किप भी कर सकता था, ये इसलिए डाला है कि कल को किसी क्वेश्चन में अगर आपको आया और आपसे वो नहीं हो रहा है और आप के सामने दो ऑप्शन में आपने दो ऑप्शन एलिमिनेट कर दिए, दो ऑप्शन में फंस गए। फॉर एग्जांपल मान लो आप हरियाणा में और गुजरात में फंस गए हैं, कोई क्वेश्चन आया गुजरात कह लो या फिर मध्य प्रदेश कह लो, फॉर एग्जांपल एमपी, ये दो, दो बाकी ऑप्शन आपने एलिमिनेट कर दिए, इन दो में बचे हो, तो आपको अगर ये याद रहेगा कि वहाँ पर कोई है ही नहीं तो उससे इससे भी एलिमिनेट करके आप ऑप्शन लगा के निकल सकते हो, ठीक है। ऑप्शन एलिमिनेशन एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टेक्निक है, अगर आप कहोगे तो एक बहुत ही बहुत स्किलफुल चीज़ है, ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, कम से कम दस नंबर का अंतर डाल देती है। इसके भी ऊपर अगर मैं कहोगे तो ले आऊँगा इसके लिए, ठीक है। तो हरियाणा में कोई टाइगर रिजर्व नहीं है, यूनेस्को साइट कोई यूनेस्को साइट नहीं है, UNESCO world heritage site Haryana में, ठीक है, ये भी आप याद रखिएगा। टेम्पल, कोई खास टेम्पल ऐसा नहीं है जो कि आपको याद रखना हो, बट आप चाहो तो ब्रह्म सरोवर रख सकते हो, ठीक है। रिवर्स की बात करी जाए, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ये न सिर्फ STATICGK के लिए बल्कि ज्योग्राफी के लिए भी इंपॉर्टेंट है। आपको यहाँ पे ये रिवर्स के नाम दिख जाएंगे, ठीक है दोस्तों, और यहाँ पे उनके जो ओरिजिन है वो दिख जाएंगे, कहाँ से ओरिजिन हो रही है। जैसे यमुना है, एक तो हरियाणा में यमुना बहती है, ये यमुनोत्री से ओरिजिन होती है। घग्गर खा हाकरा है, दोनों है, ये शिवालिक हिल्स से होती हैं। मर मरकनंदा है, ये भी शिवालिक से होती है। कौशल्या है, ये भी शिवालिक से होती है। तांगरी है, ये भी शिवालिक से होती है। छोटांग है, ये शिवालिक से होती है। और सरस्वती रिवर है, ये अरावली माउंटेन से होती है। और डांगरी रिवर है, ये शिवालिक से होती है। जो आपको हर हालत में याद नहीं रखनी ही रखनी चाहिए। यमुना आप जानते ही होंगे वैसे तो।
कौशल्या रिवर मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये कभी कहीं ना कहीं पक्का आया ही आपके एग्जाम में, ठीक है। इसके वैसे घग्गर भी है बट मोस्ट इंपॉर्टेंट ये जरूर है। और ये सरस्वती रिवर, ये तीन जरूर आप याद रखिए हरियाणा से रिलेटेड, ये तीनों रिवर बहुत इंपॉर्टेंट है। और तीनों का ओरिजिन यमुना का यमुनोत्री है, कौशल्या का शिवालिक है और सरस्वती का अरावली माउंटेन है, ठीक है दोस्तों। आगे बढ़ते हैं, डैम्स की बात की जाए तो कुछ बहुत इंपॉर्टेंट डैम्स हैं। कौशल्या डैम है यमुना रिवर पे, ओटू बैरेज है घग्गर पे, और तजेश वाला है ये है। बट आपके काम का ये एक तो हथनीकुंड है जो आपके एग्जाम में आ सकता है, और एक कौशल्या डैम है, ठीक है। ये दो आप याद रखिएगा, हथनीकुंड यमुना नदी पे है और कौशल्या डैम यमुना नदी पे, और दोनों ये हथनीकुंड और कौशल्या डैम दोनों ही हरियाणा में पड़ते हैं, आपको ये जरूर याद रखना है दोस्तों। आगे बात करते हैं लेक्स की, काफ़ी बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट लेक्स हैं, बट आपको सूरजकुंड, ब्लू बर्ड और ब्रह्म सरोवर, ये तीनों आपको नहीं भूलनी चाहिए, ठीक है दोस्तों। सूरजकुंड फरीदाबाद में है, और ब्लू बर्ड लेक जो है हिसार में है, ब्रह्म सरोवर कुरुक्षेत्र में है। ये तीनों बहुत इंपॉर्टेंट लेक्स हैं, याद रखिएगा, कहीं ना कहीं आ सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, वाटरफॉल, इसमें कुछ ऐसा कोई खास वाटरफॉल एग्जाम के रिलेटेड नहीं है, बट आप चाहो तो ढोसी हिल याद रख सकते हो। जीआई टैग फुलकारी, और ये फुलकारी सिर्फ इसी स्टेट को नहीं मिला हुआ, ये राजस्थान को भी मिला हुआ है और ये पंजाब को भी मिला हुआ है और हरियाणा को भी मिला हुआ है, ठीक है दोस्तों। तो ये तीन चार स्टेट, तीन स्टेट्स को मिला के फुलकारी को जीआई टैग मिला हुआ है। थर्मल पावर प्लांट की बात करी जाए, क्योंकि काफ़ी पूछ लेते हैं, तो Gorakhpur power plant, atomic Deenbandhu, Indira Gandhi, और ये न्यूक्लियर पावर प्लांट है W I C hydro electric power plant. जो आपके काम के हैं ये दो हैं, Deenbandhu, Chhotu Ram thermal power plant. देखो दीनबंधु जी जो थे उनको आप जानते होंगे, नहीं जानते तो दीनबंधु जी से छोटा छोटू राम जी से कोई भी क्वेश्चन आए 99.99% वो हरियाणा में है, ठीक है दोस्तों, काफ़ी बहुत इंपॉर्टेंट फिगर है वो। दूसरा Indira Gandhi thermal power plant, ये इंपॉर्टेंट बहुत है, ये क्वेश्चन आपसे बहुत ज़्यादा चांसेस है पूछे जाने की, ये मत भूलना बस। Indira Gandhi thermal power plant Haryana में, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, क्वेश्चन है, तो ये याद रखना है दोस्तों। इसके अलावा ये सीरीज कंटिन्यू रहेगी, प्रॉमिस है, चलती रहेगी। कोशिश क्या होता है, इस एक सीरीज बनाने में छः घंटे लगते हैं, छः सात घंटे कम से कम, ठीक है। और फिर उसके अलावा मेरे और भी अपने काम होते हैं। अब देखो मैं थोड़ा एक दो दिन तबीयत भी डाउन डाउन हो गई थी, अगर आपको दिख रही हो तो ये पूरी आंख लाल हुई पड़ी है मेरी, तो बहुत कुछ चल रहा है पर्दे के के पीछे, तो वो अब क्या फ़ायदा, बट हाँ कमिटमेंट है, पूरी कोशिश की जाएगी दोस्तों, आपकी पूरी हेल्प होगी। और मिलते हैं फिर बहुत जल्दी नेक्स्ट वीडियो में, तो तक दोस्तों पढ़ते रहिए, टाटा बाय बाय।